हेलो दोस्तों दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग एक्सेल्स में चेकबॉक्स लगाना सीखेंगे, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ है कि हम इसके सामने कुछ वेरीफाइड कर रहे हैं तो यहाँ पे चेकबॉक्स लगा दिए, जिसमें वेरीफाइड नहीं है उसको अनचेक हम कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके का हम चेकबॉक्स कैसे एक्सेल्स में लगा सकते हैं, आज की वीडियो में हम वो सीखेंगे। एक चेकबॉक्स होता क्या है, तो चेकबॉक्स एक आप कुछ इस टाइप से डेटा बना सकते हैं जिसमें चेक या अनचेक करने का ऑप्शंस लगा सकें, ठीक है, एक्सेल्स के अंदर। तो ये चीज़ हम कैसे करेंगे आज के वीडियो में हम सीखेंगे यही सारा चीज़। तो वीडियो को आप शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखें, स्किप ना करें ताकि आपको समझ में नहीं आएगा अगर स्किप कर दीजिएगा तो, ठीक है। तो इसीलिए पूरा वीडियो को देखे देखा करें और वीडियो समझ में आती है तो प्लीज़ वीडियो में कमेंट भी ज़रूर करें कि हाँ आपको समझ में आई है। और आप अगर नए हैं चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दे, ठीक है। तो और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। चलिए हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं कि कैसे हम इस चीज़ को लगाएंगे। तो दोस्तों हमारे पास यहाँ पे डेटा है, अब इस डेटा में हम चेकबॉक्स कैसे क्रिएट करेंगे वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले आप क्या करें, यहाँ चेकबॉक्स जहाँ लगाना है यहाँ क्लिक करेंगे। अब जाएंगे डेवलपर टूल में। अब डेवलपर टूल में जाने के बाद आपको मिलेगा यहाँ पे इंसर्ट का एक ऑप्शन, ठीक है। ये आपका इंसर्ट का एक ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पे आपको जाना है, इसमें क्लिक करेंगे। इसमें जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा एक चेकबॉक्स का ऑप्शन, ठीक है, ये वाला। अब इस पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे चेकबॉक्स आ जाएगा। अब हम इसको क्या करेंगे, चेकबॉक्स यहाँ पे ये मेरे पास आ गया है। अब यहाँ से हम इसको ऐसे खींचेंगे तो ये हमारा चेकबॉक्स बनके रेडी हो गया। अब आप इसे यहाँ से डिलीट कर दे तो ये डिलीट भी हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके का आपका चेकबॉक्स बनके रेडी हो गया। अब हम आपको बता दें ये जो चेकबॉक्स आ गया सिंपल एक में आया है। अब इसी तरह से इन सारे में लाना है तो कैसे आएगा, इन सारे को हम क्या करेंगे, सेलेक्ट करेंगे और जब एक चेकबॉक्स आ गया है आपका, अब सिंपल कंट्रोल डी प्रेस करें। कंट्रोल डी प्रेस करेंगे तो सारे में ये चेकबॉक्स चेकबॉक्स आ जाएंगे। क्लियर है। अब आप यहीं पे वेरीफाइड नॉट वेरीफाइड जो लिखना है आप यहाँ पे लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पे कुछ हम इतना स्पेस दे दिए, अब इसमें लिख दिए वेरीफाइड, ठीक है, एंटर किए तो देखिए आ गया इसमें। अब यही काम आप सब में कंट्रोल डी प्रेस कर दे तो सारे में आ जाएगा वो। सेलेक्ट सेलेक्ट करके कंट्रोल डी करेंगे तो सारे में आ गया वेरीफाइड और नॉट वेरीफाई का यहाँ पे चेकबॉक्स बन के रेडी हो गया। अब हम बात कर ले कि ये जो Developer Tab आपको यहाँ पे दिख रहा है ये आपको मिलेगा कहाँ से, आपके सिस्टम में अगर नहीं है तो आप या इसको ऑन कैसे करेंगे, ठीक है। अधिकतर ये ऑन रहता नहीं है, इसको ऑन करना ही पड़ता है सारे सिस्टम में। तो ये हम कैसे करेंगे वो हम आपको बता रहे हैं। सबसे पहले आपको करना क्या है, आप जाइए यहाँ पे फाइल वाले ऑप्शन में, ठीक है, और फाइल वाले ऑप्शन में आइएगा तो नीचे आइएगा, यहाँ पे मिलता है आपका एक ऑप्शंस, ठीक है। नीचे हम जाएंगे, यहाँ पे मिलेगा हमको एक ऑप्शंस, इस पे हमको क्लिक करना है। क्लिक किए, जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऑप्शंस खुल जाएगा। अब आपको इसी में जाना है, यहाँ पे कस्टमाइज रिबन, कस्टमाइज रिबन में, कस्टमाइज रिबन पे जाइएगा तो यहाँ पे Developer Tab ओपन है। आप यहाँ से ऑफ ऑन करके ओके कर दीजिएगा तो आपका क्या होगा, Developer Tab यहाँ पे ऑन हो जाएगा। क्लियर? तो आई होप कि आप समझ गए होंगे कि कैसे हम इस Check Box का यूज करते हैं ms excel में और किस काम के लिए हम इस Check Box का यूज कर सकते हैं excel में, ठीक है। तो आप समझ गए हैं कि क्या होता है Check Box, कैसे यूज हम कर सकते हैं। तो आज का वीडियो यहीं तक, कल हम फिर नए टॉपिक्स के साथ और नए वीडियोस लेके आपके पास आएंगे। तब तक के लिए जय हिंद। और वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलेंगे।